अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome back to our channel. मैं हूं कबीर।
और मैं हूँ आमिर। सो गाइज, हम लोग अभी स्टार्ट करें हैं तो हम सीधा अभी जाएंगे Golconda Fort. आज का व्लॉगिंग पूरा Golconda Fort के ऊपर रहेगा। सो वहाँ जाने के बाद में पूरी डिटेल्स आपको शेयर करेंगे।
तो चलिए चल के
स्टार्ट करते हैं।
तो गाइस आप लोग देख सकते हैं कि हम लोग Golconda Fort पे आ चुके हैं अभी, और अभी हम लोग पार्किंग एरिया में है। आप देख सकते हैं आमिर भाई कैसा कार में से आ रहे हैं अभी। आमिर भाई तो चलिए।
और आप देख सकते हैं ये वाला सेंटर है जहाँ पर इकोसिस्टम डिज़ाइंड है। अगर आप यहाँ ठहर के कम्युनिकेशन करना चाह रहे हैं हाईएस्ट लेवल पे, top of the floor, like यहाँ से अगर वो टाइम पीरियड में यहाँ से कम्युनिकेशन होता था। आपको एक एग्जांपल बताता हूँ, वहाँ पर जाने के बाद हम अगर ज़ोर से क्लैप मारेंगे वो इकोसिस्टम ऊपर से कनेक्टेड है। Just show the clap. I will show you. So guys, exactly मैं अभी जो तोप पे बैठे हुआ हूँ, ये तोप है 1873 में Golconda Fort के जो राजा थे कुली कुतुब शाह, उनको क्वीन विक्टोरिया ने गिफ्ट किया था। सो ये तो बहुत ही बेहतरीन शानदार डिज़ाइन किया हुआ है।
तो गाइस ये है complete view of the Golconda Fort। आप लोग देख सकते हैं कि कितना बड़ा फोर्ट है ये Golconda Fort, इसीलिए शायद उसको इंडिया का सेकेंड लार्जेस्ट फोर्ट भी कहा जाता है। और ये जो आप गार्डन देख रहे हैं, यहाँ पर स्पेशली जो है डायमंड का बिजनेस की मीटिंग्स होती थी, जहाँ पर कुली कुतुब शाह के साथ दूसरे जो किंग्स रहते थे गैदर्ड होते थे।
या सो गाइस, हम ऐसी प्लेस पे है जहाँ पर एक आयरन वेट है जो 240 kgs का है। तो ये इसका बैकग्राउंड हिस्ट्री ये है कि ये जो भी 240 kg जो भी उठाएगा तो Golconda Fort के जो राजा थे कुली कुतुब शाह, वो क्या करते थे, उनको जॉब देते थे। There are four kind of things he used to provide, like one is उनको रहने के लिए घर और उनके खाने का इंतज़ाम और उनको एक जॉब, तो ऐसी चीज़ें उन्हें देते थे। तो ये उठाना शर्त था, अगर ये जो भी उठाएगा तो समझना कि जॉब पक्की है। तो let's try, अगर मैं वो टाइम पे होता तो शायद मैं जॉब मिलती या नहीं मिलती, वो ट्राई करेंगे। Let's hope for the best.
क्या बात,
हम अभी गोलकुंडा के अंदर जो है ना, यहाँ पर बहुत सारे कमान है जहाँ पर आप देख सकते हो जो एक साथ ये बहुत सारे कमान है जहाँ पर तेरे नाम की शूटिंग हुई थी। अगर आप देखेंगे शॉट, जो पागल का सीन करा था सलमान खान, ये यहाँ का ही है। तो बहुत ही अच्छा नज़ारा है और बहुत पीसफुल जगह है। अगर आप देखेंगे यह दीवार इतनी मजबूत है वो ज़माने के
जो बनाए थे अभी तक वो दीवारें मौजूद है, मजबूत है। I think 1550 या 1650।
तो आगे चल के और भी हम देखेंगे क्या क्या मौजूद है यहाँ पर।
हम तेरी यादों में खोए रहते हैं, लोग हमें पागल दीवाना कहते हैं। तेरे बिना, तेरे बिना, तेरे बिना नामुमकिन है जिंदगी का गुजारा।
तो गाइज़ आप लोग देख सकते हैं कि अभी हम लोग ऊपर फोर्ट की तरफ जा रहे हैं। तो चलिए, तो ऊपर जाने के लिए जो स्टेज है टोटल अराउंड 360 स्टेज है और ऊपर जाकर आने तक it will be almost like 700। So youngsters के लिए it's fine, but old people के लिए बहुत मुश्किल हो जाता है। और यहाँ पर आप गार्डन देख सकते हैं कि how beautiful adorable it is, बहुत अच्छा है गार्डन। तो चलिए फिर ऊपर चल के फोर्ट देखते हैं कैसा है।
तो आप देख सकते हैं यहाँ पर एक छोटी सी मस्जिद भी है जहाँ पर centre of the Golconda fort, जहाँ पर एक छोटा सा वज़ू खाना बना के रखे। तो this is very strange to see, like इतने साल आए लेकिन ये छोटा सा मस्जिद हम कभी नोटिस नहीं करे। तो आप देख सकते हैं बहुत छोटी मस्जिद है, तकरीबन एक 50 लोग पढ़ सकते हैं नमाज आसानी से। तो ये पूरा एरिया मस्जिद का एरिया है। सो गाइज़ आप यकीन नहीं मानेंगे, चलते चलते हालत थक जा रही है यहाँ पर <laughs> क्योंकि हम देखो अभी तो यंगस्टर्स है तो इतनी थक जा रही हालत ऊपर चढ़ने में, क्योंकि मैं वो वेट जो आयरन वेट था वो भी उठाया माशाल्लाह <laughs> इसीलिए मैं ज़्यादा ही थक गया। तो ऊपर जाने के लिए और भी स्ट्रेंथ की ज़रूरत है। तो क्योंकि धूप ज़्यादा रहने के कारण क्या हुआ बोले तो अभी बहुत ज़्यादा धूप है तो गर्मी भी ज़्यादा लग रही। और हम ऊपर जाने के बाद में देखेंगे, क्योंकि मैं भी बहुत एक्साइटेड हूँ, क्योंकि मेरा एक ड्रीम था कि भाई कब आएंगे कब आएंगे, लेकिन आज आ गए हम फोर्ट को, वो भी कबीर भाई के साथ आए <laughs> तो बहुत ही अच्छा लग रहा है।
और आप लोग इमेजिन भी कर सकते हैं कि उस टाइम के जो वर्कर्स थे वहाँ पर के, सो बड़े बड़े स्टोन्स लेके कैसे लोग कंस्ट्रक्शन करते थे।
तो
सोचिए हम लोग अकेले आके ही थक गए।
या सच में वो डाइट और आज की डाइट में बहुत फ़र्क है, इसीलिए।
हाँ,
सो अभी अभी हम अभी एक मस्जिद देखे अंदर, जो आप देख सकते हैं बैक साइड में। लास्ट टाइम जो मस्जिद बताया था वो छोटी थी, लेकिन उससे थोड़ी सी बड़ी है मस्जिद। तो आप देख सकते हो माशाल्लाह मस्जिद इतनी प्यारी है, लेकिन अभी तो ब्लॉक करके रखे स्टेप्स। तो यहाँ पर भी स्टेप्स ब्लॉक है और वहाँ पर भी स्टेप्स ब्लॉक है। और ये जो इनसाइड जो आप देख रहे हैं डाउन में, यहाँ पर वज़ू खाना है जहाँ पर लोग वो टाइम पे वज़ू करते थे और नमाज़ अदा करते थे। तो बहुत ही अच्छा है नज़ारा यहाँ पर। लेकिन आजकल भी देखेंगे आप बहुत सारी मस्जिदें खाली है, नमाज़ की पाबंदी नहीं है लोगों में। तो वो टाइम पे जब बादशाहें थे कैसे इतने इतने अच्छे मस्जिदें बना के रखे। सो ये सब अपन यूटिलाइज़ करना, ये दौर में भी मस्जिदों को आबाद करने की कोशिश करिए। और ये साइड में ये भी गार्डन है पूरा, सामने आप देख सकते हैं मस्जिद भी है और गार्डन भी है। और ऊपर बादशाह का घर था कुली कुतुब शाह मोहम्मद का। और पूरे वॉल्स यहाँ पर अगर याद करेंगे आप, गुलू दादा का भी शूटिंग हुआ था यहाँ पर, I think the Angrez movie, ये साइड से ही है वो पूरा पूरा जो भी फिल्म सीन करे थे पूरा ये लेफ्ट साइड का ही है।
सो गाइस आप लोग देख चुके हैं हम लोग अभी ऊपर आ चुके हैं और अभी हम लोग जा रहे हैं कि दरबार हॉल पे। आप यहाँ पर बोर्ड भी देख सकते हैं, वे टू दरबार हॉल। तो दरबार हॉल हमारे यहाँ पर लेफ्ट साइड ऊपर देख सकते हैं आप। तो चलिए चल के दरबार हॉल को एक्सप्लोर करते हैं। सो गाइस अभी हम लोग हैं दरबार हॉल के पास। अभी I am searching for Aamir भाई, I don't know Aamir भाई कहाँ चले गए अचानक से। आप देख सकते हैं, पता नहीं आमिर भाई कहाँ चले गए कि still I am searching for him. Aamir भाई, तो I am searching for him. ये देखो क्या हुआ, आमिर भाई इधर बैठ गए।
आओ जी यहाँ बैठा जरा थक गया बोल के।
भाई मैं कब से ढूंढ रहा हूँ जी मैं तुम्हारे को।
चलो जिम निकलेंगे, बहुत टाइम हो गया।
चलो चलो
अब आओ, थोड़ा देख के आता हूँ।
अंदर नहीं जाना, यहीं से देखो
गाइस एक बेहतरीन जगह है यहाँ पर, कबीर भाई मना कर रहे हैं लेकिन थोड़ा सा एक्सप्लोर कर लेंगे अंदर, अंधेरा है बोल के जा सकते, कुछ भी नहीं होता।
इधर आए रो। अरे आमिर भाई नहीं जाते यार वो।
तो यहाँ पर देख सकते हैं आप, थोड़ा अंधेरा है, बहुत ज़्यादा ही अंधेरा है ये साइड।
आमिर भाई,
यहाँ पर बहुत डेंजर है, चमड़े के चूड़ियों की आवाज़ आ रही है। मैं जाना सोच रहा हूँ लेकिन गंदगी दिख रही है इसीलिए नहीं जा रहा हूँ। तो आप देख सकते हैं और भी अंदर अंधेरा है और बहुत ही कमाना बहुत ज़्यादा है अंदर। देखेंगे अंदर जाके क्या है अंदर पता नहीं, लेकिन एक्सप्लोर करेंगे। पब्लिक अंदर आने थोड़ा चमक रही। देखो कबीर भाई भी चीखा मार रहे, यहाँ पर ही जा रहा हूँ भाई। अंदर बहुत अंधेरा है और गंदगी बहुत है, इसीलिए अंदर नहीं जा रहा मैं, जस्ट ऐसे ही शूट करके। तो कबीर भाई नाराज़ होके चले गए, तो मैं कबीर भाई को देखूंगा जाके। <laughs> यहीं से ना।
देखिए हम लोग ऊपर चढ़ लेते जा रहे हैं। हाँ, स्टिल how many stairs है हमें अभी?
I think not more than 50, not more than 50।
More 100, not more than 50। चलो अच्छा है। आप देख सकते हैं कितनी ऊपर आ चुके हैं हम लोग।
So finally guys we are on the top of the fort. हम लोग पहुंच चुके हैं पूरा टॉप पे। आप देख सकते हैं कि व्यू कितनी ऊपर है, I think काफ़ी ऊपर है ये, और पूरे घर छोटे छोटे दिख रहे हैं। आप कंप्लीट व्यू देख सकते हैं। तो आप लोग देख सकते हैं कि ये एंट्रेंस जूम इन कर रहे हैं तो आपको एंट्रेंस दिख रहा होगा। तो जहाँ पर से एंटर होते Golconda Fort में, तो वहाँ पर जो इकोसिस्टम था वहाँ से अगर कुछ कम्युनिकेट करे तो टॉप ऑफ the fort पे सुनाई देता था। तो आप देख सकते हैं काफ़ी डिस्टेंस है, बट स्टिल ओल्ड टेक्नोलॉजी है, तो उतनी दूर से भी बात हो जाती थी। ये आप देख सकते हैं complete view from the fort. तो अभी हम लोग नीचे आ चुके हैं और आप लोग ये गार्डन देख सकते हैं। ट्रस्ट मी, ये गार्डन ना फोर्ट की ब्यूटी को एनहेंस कर दे रहा है। Very well maintained, I can say it. आप देख सकते हैं कि गार्डन और गार्डन से फोर्ट का view, complete view.
So guys आप लोग देख सकते हैं that we are heading towards the exit, और ये हमारा एग्जिट है, हम एग्जिट कर रहे हैं। आप देखिए आमिर भाई फिर से ऊपर चढ़ेंगे।
मैं अपने चढ़ने वाला हूँ।
<laughs> आप देख सकते हैं कि this is our exit. Aamir भाई कैसा दिखा फोर्ट, कुछ बोलना चाहेंगे?
बहुत ही अच्छा दिखा, मैं इतना खुश हूँ फोर्ट को देखने के बाद में, क्योंकि एक काफ़ी अरसा हो गया था, मैं शायद मेरे चाइल्डहुड में आया था तो कुछ याद नहीं है मेरे को, तो मैं आने के बाद में काफ़ी खुश हूँ। और आपको भी मैं बोल रहा हूँ कि आप भी आइए, विज़िट करिए,
तो आप अपने चैनल के व्यूअर्स को रिकमेंड करेंगे?
बराबर करेंगे, 100% करेंगे। ये जगहों पे हेरिटेज जगह, जितनी पुराने जगहें हैं जो भी है, जैसे कि चार मीनार, Golconda Fort, सात गुम्बद, ये सब जगह को विजिट करके आप भी देखिए।
ठीक है। और यहाँ पर का टिकट प्राइस कितना है आमिर भाई?
It's just 25 rupees per head.
25 rupees per head. वाह।
या only for outsiders it is 300।
हाँ, बट फॉरेनर्स के लिए अलग प्राइस है, that's completely different.
या foreigners के लिए या
ओके चलो, then see you in the next video, take care, bye.
bye.
So guys जैसे ही हम Golconda Fort को एग्ज़िट करते हैं, आपको ये Golconda Fort के नाम से स्पेशल मसाला सोडा स्टॉल दिखता है। So definitely we will recommend you guys, क्योंकि यहाँ पर का जो मसाला लेमन सोडा का जो टेस्ट था that was absolutely absolutely very very nice.
71. Yes madam. कितने देर ले लो पैसे? नींबू पानी 20 है। 20।
दे दो कपड़।
चलो भैया।